Raw W Raw Raw है ना ये Raw wwe Raw. तो यस तुम चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड में हूँ 3dxchetan एंड आज हम बात करने वाले हैं wwe Raw के बारे में, जो कि अपेरेंटली हाईजैक हो सकती थी Cody Rhodes के फैंस की तरफ से। और Cody Rhodes ने यार देखो अभी तक पता क्या डिसीजन मेरे को लगता है कि कंफर्मेशन नहीं दिया है, बिकॉज जिस तरीके से आज माइकल कॉल भी कमेंट्री में बोले जा रहा था कि एक ऐसी चीज पर बवाल हो रहा है जो कि अभी तक अनाउंस भी नहीं हुआ है, अभी तक कंफर्म भी नहीं हुआ है that Roman Reigns versus the Rock is going to happen, and then they are promoting that Vegas, Vegas है पता नहीं कौन सी जगह पे ये, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो होने वाली है। I think that is going to be more important than anything else, because वहां पर हमें पूरा सर्कमस्टांस देखने को मिलेगा कि भैया क्या सीन है। सबसे पहली बात तो the rock हमें पहली बार ऑडियंस के सामने देखने को मिलेंगे। ग्रांटेड कि वो ये रॉ स्मैकडाउन वाली ऑडियंस नहीं है, तो I don't know कि रिएक्शन क्या होगा, रिएक्शन होगा भी या नहीं होगा क्या पता, बट the rock को जो मेरे को लगता है कि रिएक्शन मिला था उनके रिटर्न होने पर लिटरली अभी लेटेस्ट वाले में, वो रिएक्शन अब वो दोबारा से एक्सपेक्ट ना करे तो अच्छा है, क्योंकि आज की रॉ से इतना तो पता चल गया दैट फैंस तो Cody Rhodes की तरफ है ही हैं। By the way I am not talking about ये वाले जो फैंस जो रॉक की तरफ जा रहे हैं, ये भाई नहीं, वो ऑडियंस में ट्रांसलेट नहीं हुआ। आई एम सॉरी, बट जितने भी लोग रॉक को सपोर्ट कर रहे थे नहीं दिखाई दिया भाई टीवी पे। टीवी पे तो कोडी वाला ही दिखाई दे रहा था। अब उस पर wwe ने भी अपना हाथ बढ़ा दिया। wwe ने कहा लो एक काम करो, अगर इधर ही चल रहे हो तो हमारी उंगली पकड़ के चढ़ लो। तो उन्होंने क्या किया, रॉ के भारी we want Cody, we want Cody के वो टेम्पलेट्स पेम्पलेट्स बांटने लग गए। यानी कि अब wwe भी चाह रही है कि जो यस मूवमेंट था अब उसको ऑर्गेनिकली ग्रो किया जाए और उसमें wwe भी हेल्प कर रही है। And I am really enjoying it. And I am not saying कि यार मुझे Cody Rhodes आज ही कंफर्म चाहिए, मुझे आज ही कंफर्म चाहिए, नहीं, you take your time, it's okay, we can see a big monster building. और पहली बात तो यार जरूरी नहीं कि Cody Rhodes को इतना बड़ा सुपरस्टार बनना है तो एक ही दिन में बन जाए, ऐसा कुछ नहीं होगा यार, आराम से टेक योर टाइम, है ना। Cody Rhodes ने आज भी डिसीजन नहीं लिया, हमने देखा Cody Rhodes और सेथ रॉलिंस सामने सामने थे, तो, तो अच्छा the rock के रिएक्शन के लिए लोग कह रहे थे भाई the rock के बारे में ऐसा क्यों चाह रहे हैं कि the rock और roman reigns ना हो, the rock को रिएक्शन देखो कैसा मिला। भाई the rock का रिएक्शन आप क्या कंपेयर, आप तो कुछ भाई एटीट्यूड एरा को क्यों कंपेयर, कंपेयर कर रहे हो अभी से? एटीट्यूड एरा तो बहुत दूर हो गया। मैं कह रहा हूँ जो अभी पिछली स्मैकडाउन में देखने को मिला वो ही नहीं होगा दोबारा। रॉक को जो रिएक्शन मिला था वो नहीं मिलेगा अब दोबारा से, ये तो अब लिख के ले लो, ऑब्वियस सी बात है यार ये। अब रॉक का जब नाम लिया, सिर्फ नाम मेंशन हुआ था सेथ रॉलिंस के मुंह से, उसी पे बू होने लग गई थी क्राउड की तरफ से। तो मैं समझ गया भाई अब ये रॉक को जो है खत्म करने आया है, वहां पे बू करने आया है बहुत गंदा वाला। And this is, this is what Batista gone through.
2014 में जब बटीस्टा आया था, I was a big fan of Batista. आपको पता होगा जब जॉन सीना और बटीस्टा एक रॉ में एक स्मैकडाउन में, तो मैं बटीस्टा गाय हुआ करता था बचपन में। तो मेरे लिए कितनी बड़ी बात थी कि भाई बटीस्टा रिटर्न कर रहा है, 2014 में आया और रॉयल रंबल भी जीतने वाला है, क्योंकि हमारे दिमाग में चल गया था कि भाई ये जीत जाएगा, ये जीत जाएगा। तो सोचो उसके साथ इतना बुरा हुआ, तो वही चीज़ अब हमें the rock के साथ देखने को मिल रही है। बस रॉयल रंबल और जीत जाता the rock तो शायद ज़्यादा बढ़िया होता। <laughs> बट खैर ऑब्वियसली वी ऑल, एक तो पहली बात तो हर कोई कह रहा है रोमन वर्सेस रॉक पहले तो चाहिए था, अब क्यों नहीं चाहिए? अरे अब इसीलिए नहीं चाहिए चाचा क्योंकि Cody Rhodes रॉयल रंबल जीत गया है। और मैं ये नहीं चाहता कि आ, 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 आगे 10 साल बाद मैं ये याद रखूं कि यार Cody Rhodes एक बार रंबल जीता था ना, लेकिन उसने क्या किया, उसने वो कुर्बान कर दिया और जो उसकी स्टोरी चल रही थी वो सब उसने कहा कि बाहर में जाए, पहले मैं इन भाइयों को लड़वाता हूँ, उसने ऐसा किया। ये तो मैं याद नहीं रखना चाहूँगा किसी भी कीमत पे। आप रोमन वर्सेस, मैं तो रोमन रेंस वर्सेस पे रॉक के लिए कब से तैयार हूँ, लेकिन रहने दो अब, अब, अब हो गया। अब हमें कोडी रोड, भाई मेरे को अच्छा लग रहा है कोडी, भाई मैं Cody Rhodes का तो उतना बड़ा सपोर्टर था भी नहीं, I like him, but अब Cody Rhodes नेक्स्ट लेवल पे आ चुका है मेरे लिए because of all the things that happened. जिस तरीके से अब Cody Rhodes को ए-, एक बेबी फेस दिख रहा है, सबसे बड़ी बात तो एक मैं, मैं ऐसा बंदा हूँ जो कि हील को बहुत ज़्यादा पसंद करता है, Roman Reigns being one of my favourites, तो ऐसे में Cody Rhodes को पसंद करना मेरे लिए बड़ा मुश्किल था because अब मैं बेबी फेस की तरफ नहीं अट्रैक्ट होता, बट Cody Rhodes ने वो काम कर दिया है and I am really enjoying this part of the process जहां पर हम एंजॉय कर सके उस रोड को जिस रोड पर हम चल रहे हैं। People often talk about road to WrestleMania, road to WrestleMania, but they only care about the WrestleMania के बाद का result, the output, the outcome and the Raw after WrestleMania कि क्या क्या हो सकता है। बट दे फॉरगॉट कि यार हमें इस जर्नी में एंजॉय करना है। मेन तो ये भाई लोग लिख रहे हैं die Rocky die, die Cody die, भाई क्या है यार, गधे हो मत देखो फिर यार wwe और ये सब क्यों होता है। ये एक एस्केपिज्म होता है कि आप अपने जो ये फालतू की झंडू सी लाइफ चल रही होती है उससे हटके हम wwe में, और wwe में आके तुम ऐसे हग रहे हो, क्या फ़ायदा है, रहने दो फिर तो, कोई फ़ायदा ही नहीं, मत देखा करो wwe यार अगर इतना ही सीरियस होना रहता है तो। That is just bad. Now with that being said, मैं ये कह रहा हूँ कि अब जिस भी टीम को सपोर्ट कर रहे हो अच्छे से सपोर्ट करो। अब अच्छे से ये मतलब नहीं भाई मर जा, रॉक मर जा, ये, ये, ये सब नहीं, ये हरकतें तो बेकार है। बट जिस भी टीम को सपोर्ट कर रहे हो ऐसा करो कि 10 साल बाद आप याद रखोगे अब हाँ यार क्या टाइम था यार, उस टाइम पे मैं टीम रॉक में था और ऐसा ऐसा हुआ, टीम कोडी में था ऐसा ऐसा हुआ। So this is what I want. खैर आज Cody Rhodes and Seth Rollins के प्रोमो में Cody Rhodes को कुछ, भाई Cody Rhodes को बोलने तो दो, कोई कोई बोलने ही नहीं दे रहा है। Why is nobody letting Cody speak? What is this problem? I don't know man. खैर ड्रू मैकिंटायर आता बीच में इंटरफियर करने and I am like oh thank you Drew, Thank you. मैं ड्रू ड्रू मैकिंटायर के लिए इज्जत बढ़ गई यार। और ड्रू मैकिंटायर जिस तरीके से बात कर रहा था, ये कौन था? ये तो मैंने पहली बार ऐसा मैकिंटायर दे रहा है। फुल फुल मतलब वो मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है कि you know कोडी पे तुम कहाँ इन चक्करों में पड़े हो यार। सेथ रॉलिंस को कह रहा है अरे तू कोडी से लड़ेगा यार, तू तो तीन बार हार चुका है। और ये बहुत लॉजिकल पॉइंट निकाला, अब तक इसके बारे में मेंशन नहीं हुआ था। Seth Rollins is demanding rematch to Cody Rhodes as if कि वो बड़ी बार हरा चुका है। भाई तुम तीन बार हार चुके हो Cody Rhodes से, तुम तुम्हारा फर्ज क्या बनता है? Cody Rhodes भी चाहेगा ना कि यार मैं फिर ऐसे बंदे को क्यों हराऊं जिसे मैं तीन बार हरा चुका हूं, मैं उसे हराने की कोशिश करूंगा ना जिससे मैं हार चुका हूं, स्पेशली WrestleMania के मेन इवेंट में, तो मैं दोबारा से वही चाहूंगा। Cody Rhodes ने आज भी कोई डिसीजन नहीं लिया, मैकिंटायर ने मत्था फोड़ दिया सेथ रॉलिंस का। ये ये बता रहा है कि मैकिंटायर जो है सेथ रॉलिंस को चाह रहे हैं और मैकिंटायर वर्सेस सेथ रॉलिंस भी हो सकता है, बट Cody Rhodes बीच में कूद गया, Cody Rhodes ने मैकिंटायर को अटैक कर दिया। Now this is where the problem lies. यहाँ यहाँ के बाद हो गई क्राउड साइलेंट, because crowd को भी दिख गया ना भाई, अब अगर तुम किसी को चांटा मार दोगे तो ऑब्वियसली वो बिना मैच लिए तो रहेगा नहीं। तो लोगों को ये हो गया कि कहीं हम ट्रिपल थ्रेट की तरफ तो नहीं बढ़ रहे, कहीं wwe हमारे साथ दोनों साइड का गेम खेल रही है कि भैया वो रॉक वर्सेस रोमन भी देगी, वो हमें Cody Rhodes के लिए भी पूरा मोटिवेट करवा देगी कि Cody Rhodes जो है जाने वाला जाने वाला, लेकिन Cody Rhodes भी नहीं जाने वाला। वो दोनों तरफ से मजे लेंगे, दोनों तरफ से टिकट के पैसे खींचेंगे। एंड फायदा किसका होगा? ऑब्वियसली wwe का। पोपट किसका होगा? हम लोगों का। मेंटल प्रेशर किसको पड़ेगा? हम लोगों को पड़ेगा। गालियाँ किसको पड़ेगी? हमको पड़ेगी। एंड द फैक्ट कि Cody Rhodes ने डिसीजन नहीं लिया, एंड जब लास्ट में बुल रॉप मैच हुआ, भाई साहब अमेजिंग मैच, शिंसुके नाकामुरा, ए यार बन, भाई बंदे में है तो दम, बंदे को ऐसे ये नहीं यूज किया जा रहा है। अब मुझे लग रहा है नाकामुरा वर्सेस कजुचिका ओकाडा कोई न कर दे ये डायरेक्ट wwe Japan championship हो सकता है, because NXT ultimately Japan में भी एक्सपेंड होने की कोशिश कर रही है, तो क्या पता कजुचिका ओकाडा को लाना अच्छा मूव साबित हो। एंड एनीवेज हम कहाँ टॉपिक से भटक रहे हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि Cody Rhodes को बाद में फिर अटैक किया जब ड्रू मैकिंटायर ने, उसने और दिल तोड़ दिया। बट एक होप है अभी, क्योंकि एलिमिनेशन चेंबर है। I want कि Cody Rhodes का जो भी है, ड्रू मैकिंटायर का जो भी है Cody Rhodes से, वो एलिमिनेशन चेंबर में निकाल लो, सीधी सी बात है भाई। हाँ हम दोनों आपस में लड़ लेते हैं, जो होगा देखा जाएगा। Cody Rhodes वहां से जीतता है, बदला पूरा होता है, ड्रू मैकिंटायर सेथ के पास जाता है, कोडी रोमन के पास जाता है, रॉक वापस से अपनी वो फ्लॉप मूवीज बनाने में चला जाता है, everybody is happy and then Rock वापस से आता है, हमें roman Reigns के साथ dream match देता है, again we are happy. So overall WWE भाई मजे लेने वाली, मैं सही में कह रहा हूँ, हम कितना ही कुछ भी बोल लें, सबसे ज्यादा फायदा, सबसे ज्यादा मजे सिर्फ wwe के आने वाले हैं। एंड द फैक्ट कि वो सपोर्ट भी कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से कमेंट्री में इस चीज़ को एक्नॉलेज किया जा रहा था कि और भाई बिग डील है यार, पता नहीं वहाँ पे एनएचएल या एनएफएल जो भी होता है, उनके स्पोर्ट्स प्लेयर इस चीज़ पर बात कर रहे हैं, तीन दिन से Cody Rhodes ट्रेंडिंग पे चल रहा है, तो ऑब्वियसली इसके ऊपर बात तो होनी ही बनती है। नाउ अब ये ग्लोबल टॉपिक बन चुका है, लोग कह रहे हैं कि यार रिएक्शन नहीं मिलेगा कुछ भी, जिंदर महल का जैसा होता ना वैसे। भाई जिंदर महल को कंपेयर कर दिया तुमने इससे, जिंदर महल और टोनी खान का जो पंगा हुआ था, मुझे ये बताओ वो हमें कौन से रॉ के एपिसोड में देखने को मिला था, बस बता दो।
नहीं था ना, वो ट्विटर पे हुआ था ना, तो ट्विटर का ट्विटर पे ही रह जाएगा। लेकिन जो रॉक ने किया Cody Rhodes को गले मिलके और वो स्माइल देके कि अबे तू हट यहाँ से, अब मैं लड़ूंगा रॉक से, वो तो स्मैकडाउन पे हुआ, वो तो टीवी पे हुआ है, तो क्यों उसका रिएक्शन जो है टीवी पे ना मिले? ऑब्वियसली टीवी पे मिलेगा। वेट कर लेते हैं, वेट कर लेते हैं। लोग रिएक्शन पे बड़ा वो कह रहे हैं ना कि रॉक को पॉप, रॉक को पॉप, रॉक को pop. Let's wait for the Rock का pop when he comes on SmackDown. Let's see कि कितने बू मिलती है। क्या वो roman reigns को जो मिला करती थी बू 2017 को, उसका रिकॉर्ड तोड़ देगा या नहीं? मेरे को तो लग रहा है तोड़ देगा, क्योंकि रोमन की वो खुद की हेट थी। अब क्या है, अब ये Cody Rhodes दूसरे बंदे की हेट है और वो बहुत तगड़ी होती है जब दूसरे के बंदे से आती है तो। एनीवेज, कमेंट्स में लिखकर बताना। मेरे को तो ओवरऑल आज की रॉ में मेरे को लगा कि Cody Rhodes के साथ अब ये खेलने वाले हैं। ऑब्वियसली बनता भी है क्योंकि रोड टू WrestleMania लंबा होता है, ऐसा तो नहीं है कि इन्हें अचानक से क्या बोलते हैं Cody Rhodes को कंफर्म करके इन्हें कुछ मिल जाएगा, ये तो नहीं है। ये चलाएंगे तो उस पेस पे जिस पेस में अच्छा है। मेरे को लगता है कि ये पेस अच्छी है कि यार आप आराम से टाइम लो, और ये नहीं कि भैया सोशल मीडिया पे हुआ अरे अब तो इन्होंने बोल दिया अब तो हमें चेंज करना पड़ेगा, ये भी मत कर देना, ये तो बकवासबाजी है। अगर तुम्हारे मन में है तो ही करना मैच। और मैं चाहता हूं कि मैं wwe से ट्रिक हूं। ए, अगर रोमन वर्सेस रॉक अल्टीमेटली हो रहा है then I want Roman Reigns to win the match. तो वो, वो मेरे लिए सबसे बेस्ट है। मेरे लिए WrestleMania जो है अल्टीमेटली बेस्ट होने वाली है, ये तो मेरे को पता चल गया है। रोमन वर्सेस कोडी हुआ तो भी बेस्ट है, रोमन वर्सेस रॉक हुआ तो भी बेस्ट है। हालांकि प्रायोरिटी मेरी रोमन वर्सेस कोडी पे रहने वाली है। खैर आज की रॉ में क्या ही बताओ यार, इसी पे देखो पूरी वीडियो निकल गई। उसके अलावा जो गंथर का था, गंथर जे उसो की सिचुएशन चल रही है। अब यार मेरे को नहीं लगता कि इस समय रॉ में स्मैकडाउन में और कोई बात करने को चीज़ है जब तक कि हम इससे सोल्यूशन ना निकाल लें। आप कमेंट्स में लिखकर बताना अपने थॉट्स और आपको क्या लगता है इस बारे में। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling fan, हाँ, ट्राइबल चीफ मेरी जान, बट वीडियो सच लगे तो सब्सक्राइब करके मान। Uh, ये कोई तो बंदा यार है, एजे भी पुराना प्यार है, और से है बड़ा पंगा, करता मैं टोनी को नंगा। 3dxchetan, आपका wrestling fan. 3dxchetan, 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan.